ये AKASHVANI ITANAGAR का अरुण एफएम 103.1 मेगाहर्ट्ज़ है। प्रस्तुत है वीकली इंफोटेनिंग कार्यक्रम आज के मेहमान। आज की कड़ी में आप सुनेंगे Singer Thupten Tsering से ली गई INTERVIEW EPISODDE-1। वैसे तो Thupten Tsering ऐसे पर्सनालिटी हैं जिन्हें अपने इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वे खुद में ही एक ब्रांड हैं। फिर भी मैं बता दूं कि Thupten Tsering अरुणाचल प्रदेश के एक प्रतिभाशाली गायक हैं। उन्होंने 2016 में इंडियन आइडल सीजन 9 में भाग लेकर लाखों लोगों का दिल जीत लिया था। तो आइए मिलते हैं Thupten Tsering से और जानते हैं Thupten Tsering के बारे में और साथ ही जानेंगे उनके म्यूजिकल जर्नी के बारे में। और Thupten जी, सबसे पहले तो आपका हमारे स्टूडियो में हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया AKASHVANI ITANAGAR के सभी मेंबर्स को कि मुझे इतना सम्मान दिया है, खास करके सर आपने, तो मैं बहुत ही आभारी हूँ।
Thupten, क्योंकि आप तवांग से हैं तो बातों का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन थोड़ी सी तवांग के बारे में जानना चाहेंगे जो लोगों को आज तक कुछ कम ही पता हो।
जी, तवांग तो आप सभी को पता है, अपना अरुणाचल प्रदेश का एक छोटा सा ज़िला है, तो मैं वहाँ से ताल्लुक़ रखता हूँ। तवांग कहेंगे तो सबसे पहले आपको बर्फीली पहाड़, हरा भरा, हरा भरा तो वैसे अपना अरुणाचल में सभी जगहों में है, लेकिन तवांग एक ऐसा जगह है जहाँ पे बहुत सारे झील है, झर, झरना है और बहुत बड़ा बड़ा पहाड़ भी है वहाँ पे।
जी।
तो और वहाँ के लोग तो मोनपा ट्राइब के लोग हैं और मैं भी वहीं से ताल्लुक़ रखता हूँ। और ये तिब्बत बॉर्डर से बहुत ही नज़दीक है, यानी हमारा मेन टाउन से तवांग का जो तिब्बत बॉर्डर है वो करीबन 25 किलोमीटर ही पड़ता है।
जी।
तो वहाँ पे बहुत ही जो इंडियन आर्मीज़ के साथ में हम हमेशा से, हमेशा से उनके साथ में बातचीत होते हैं, उनके साथ हमेशा रूबरू होते हैं। यही एक है तवांग। और तवांग एक बहुत ही खूबसूरत जगह हो तो सभी को पता है। और वहाँ पे जो एक मोनेस्ट्री है जो कि गंदन नमग्याल ल्हात्से के नाम से बहुत ही फेमस है, जो कि तवांग मोनेस्ट्री के नाम से भी काफ़ी फेमस है, तो वो भी अपना एशिया का सेकंड ओल्डेस्ट जो और सेकंड लार्जेस्ट मोनेस्ट्री में से एक है।
जी, आपके परिवार के बारे में कुछ जानना चाहेंगे।
वैसे परिवार हम मिडिल क्लास के लोग हैं। तवांग में एक छोटा सा गांव है, खरतोत नाम है, तो वहाँ पे मेरा मम्मी पापा है, ऊपर वाले का देन है, अभी तक मेरे मम्मी पापा मेरे साथ है। और हम छः भाई बहन लोग हैं, उसमें से हम लड़का सब बड़ा लड़का लोग है और छोटे छोटे बहन तीन हैं। तो ऐसे करके हम कुल मिला के भैया का तो शादी हो गया है, भैया के बाद मैं हूँ, फिर मेरे बाद एक छोटा भाई है और तीन बहनें हैं।
जी।
तो ऐसे करके हमारा एक बड़ा सा फैमिली है और काफ़ी खुश के साथ में है।
बड़ा सा फैमिली है, खुशहाल फैमिली है। Thupten जी, हमको पता चला कि जब आप मात्र 5 इयर्स के थे तो आपके साथ एक दुर्घटना हुई थी, तो आपकी इजाज़त हो तो क्या आप शेयर करेंगे हमारे ऑडियंस के साथ?
जी। जी, जी, जी। ज़रूर, ज़रूर। तो ऐसी बात है कि अब तो बहुत सारे लोगों को मैंने सोशल मीडिया के माध्यम से या जो आ, आपने कहा है इंडियन आइडल ये सब के प्लेटफॉर्म के ज़रिए से काफ़ी लोगों तक संदेश तो पहुंच चुका है, लेकिन मैं आज आपके रेडियो के माध्यम से मैं अपना कहानी यहाँ पे प्रस्तुत करना चाहूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि जो लोग भी हमें सुन रहे हैं तो वो लोग पसंद करेंगे। तो सन 1995 की बात है, मुझे बाद में पता चला है।
कि ये इन द ईयर 1995 की बात है, जब मैं पाँच साल से थोड़ा ज़्यादा या छः साल से थोड़ा कम था, उस समय पे ये दुर्घटना हुआ है मेरे साथ।
जी।
अब मुझे समझ में नहीं आता कि इसको मैं अनफॉर्चुनेट कहूँ या फॉर्चुनेट, क्योंकि जिस हालत में मैं आज हूँ, जिस तरह से मैं हूँ, तो उसके हिसाब से मुझे अपने आप को कि मैंने ये बचपन में जो मैंने अपने हाथ खोया है तो उसके बारे में मैं शुक्रगुजार हूँ या मैं बदकिस्मत मानूँ।
जी।
तो ऐसी बात है कि गांव में थे हम, मम्मी पापा खेती में काम कर रहे थे, मैं थे, मेरा बड़ा भैया और मेरा भाई और मेरा सबसे बड़ा जो बड़ी बहन है वो उस समय पे एक साल का भी नहीं हुआ था, तो उस समय की बात है ये कहानी। तो हम बच्चे खेल रहे थे और गांव के बच्चे लोग भी थे, तो उनके साथ हम खेल रहे थे। जाने अनजाने में मैंने जाके उस वायर को मैंने छू दिया है और वो उस वायर में करंट थे।
जी।
तो बाद में पता चला कि ये ग्यारह हज़ार वोल्टेज का थे।
ओ।
आप सोच के देखिए, मैं थे पाँच छः साल के बच्चे और वहाँ पे ग्यारह हज़ार वोल्टेज में मैंने करंट खाया है, जबकि घरों में जो एक सौ वाट के होते, दो सौ वाट में होते, उसमें भी झटका खाते तो कितना दर्द होता है, लेकिन मैं पाँच छः साल के बच्चे और वहाँ पे ग्यारह हज़ार वोल्टेज में मैंने करंट खाया है। तो उसके बाद तुरंत मुझे वहाँ से अस्पताल ले गया गया। तो उस समय 1995 में तो तवांग में ट्रांसपोर्टेशन इतना ख़राब थे और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एक ही है वहाँ पे और वो भी इतना फंक्शनल नहीं थे उस समय भी, फिर भी मुझे वहाँ पे ले गया गया। तो उसके बाद वहाँ पे सबसे पहले वहाँ के जो डॉक्टर है उन्होंने आश्वासन जो दिया है कि हाँ, इनका जो दोनों हाथ जल चुका है लेकिन ये यहाँ पे ठीक होने का संभावना है। तो उसी उम्मीद में वहाँ पे मेरे मम्मी पापा, क्योंकि तुरंत यहाँ पे अपना कैपिटल में लेकर आने का हमारे पास ना पैसा थे ना उस समय पे ट्रांसपोर्टेशन थे, तो उस समय पे एक ही स्टेट ट्रांसपोर्ट जो बस थे वो हुआ करता था, लेकिन वो भी क्या था कि हफ्ता में एक बार या दो बार ही आना जाना करते थे।
ओके। जी।
तो जब मेरा इंसिडेंट हुआ उस समय पे बस ट्रांसपोर्टेशन भी वहाँ पे नहीं थे। तो ऐसे करके वहाँ पे करीबन एक महीना जैसे अपना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में वहाँ पे ट्रीटमेंट कराने की कोशिश किया, डॉक्टर लोग ने जितना हो सके कोशिश की वहाँ पे, ऐसी बात नहीं है कि उन्होंने देखभाल नहीं किया, काफ़ी वहाँ पे मेहनत किया है, कोशिश किया, लेकिन बाद में डॉक्टरों ने वहाँ पे गिव अप कर दिया कि इनका यहाँ पे शायद थोड़ा मुश्किल होगा, तो आपको स्टेट हॉस्पिटल यानी यहाँ पे कैपिटल में आर के मिशन में। तो मुझे वो सफ़र आज भी याद है थोड़ा थोड़ा। अब सोचता हूँ तो एक सपना सा भी लगता है, क्योंकि मैं, मेरा पापा और मेरा बुआ और मेरा मामा, हम चार लोग थे। हम चार लोग वहाँ से तवांग से हम ट्रक में आया था, ट्रक में आया था, मुझे अभी भी याद है, मौसम बहुत ही ख़राब, रास्ता बहुत ख़राब, ऐसे करके तेजपुर तक पहुंचने में भी हमें दो दिन लगा। तो ऐसे करके फिर तेजपुर से यहाँ पे ईटानगर में लेकर आया गया। फिर यहाँ भी जब आर के मिशन में लेकर आया तो डॉक्टरों ने यहाँ पे भी एक उम्मीद दिया है कि हाँ, इनके यहाँ पे ठीक हो जाएगा, लेकिन यहाँ भी देखा है कि ट्रीटमेंट कराने को कोशिश किया है, बहुत कोशिश किया है, लेकिन फिर यहाँ भी नहीं हो पाया।
जी।
यहाँ भी डॉक्टर ने कहा कि इनका यहाँ पे ठीक नहीं हो रहा है। तो मेरे पापा को फिर बुलाया, पापा को बुलाने ये जो मैं कहानी बता रहा हूँ ये सब मुझे बाद में पापा ने बताया गया है, ऐसा नहीं क्योंकि मैं उस समय पे इतना समझने का मेरा पास में क्षमता नहीं थे, एक तो बीमार भी थे और एक मैं छोटा भी था, ऐसे करके।
जी जी। जी।
तो डॉक्टर ने पापा को बुलाया गया कि अब थुपतेन का हाथ यहाँ पे ठीक नहीं हो रहा है, अब इनका हाथ यहाँ से काटना पड़ेगा। यदि यहाँ पे जो अभी जिस तरह से मेरा हाथ है अगर उसी समय पर अगर नहीं काटता तो कल को जाके वो शोल्डर से काटना पड़ेगा, क्योंकि घाव जो है वो शरीर के अंदर और स्प्रेड होते हुए जा रहे थे। तो ऐसे करके तो डॉक्टर ने कहा कि काट देते हैं। तो फिर पापा ने बहुत ही भारी दिल के साथ में उन्होंने भी फिर हाँ कह दी। इसके बाद में मेरा जो ये राइट हैंड है, तो ये राइट हैंड जो डॉक्टर ने यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे हॉस्पिटल में, यहाँ पे आर के मिशन में काटा। इसके बाद में फिर मुझे कुछ दिन के बाद में मुझे एक लेफ्ट हैंड के साथ में मुझे घर पे भेज दिया गया। तो मैं फिर पापा के साथ में तवांग चला गया। तवांग जाने के बाद वहाँ पे देखता हूँ कि मेरे गाँव से फिर डिस्ट्रिक्ट अस्पताल हर रोज़ जाना इतना पॉसिबल नहीं था। एक तो बीमार है और मेरा गांव से डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तक जाना, पैदल जाना बहुत ही मुश्किल था। तो कई बार तो हम गए हैं पापा के साथ में, हम दोनों अक्सर वहाँ जाते थे। ड्रेसिंग जो जो कटा हुआ जो हाथ है उसको ड्रेसिंग करना होता था। इसके बाद में जो घाव है उसको भरने के लिए फिर उसको ना इंजेक्शन लेना था। तो ऐसे करके हम अस्पताल में कई बार तो गए हैं। बाद में फिर पापा भी नर्स लोग जो ड्रेसिंग करते हुए देख कर तो उनके अंदर भी एक हिम्मत भी आया और वो भी एक वो हो गया।
जी।
अब थ्योरी तो उन्होंने देख लिया है, अभी अब प्रैक्टिकली करना खुद को बाकी था।
जी जी।
तो इसके बाद में उन्होंने क्या किया कि धीरे धीरे मेरे पापा ने ही मेरा हाथ का ड्रेसिंग करना शुरू कर दिया। लेकिन देखता हूँ कि लेफ्ट हैंड का जो हाथ तो है पर वो मूवमेंट नहीं है, पूरी तरह जल चुका है। जो चिकन रोस्टिंग करता है इस तरह से पूरा जल चुका था, पूरा रोस्ट हो गए थे।
जी।
इसके बाद में उंगलियों में थोड़ा सा भी जान नहीं था, तो पूरा इसमें ना तो खून पास हो रहे थे। ऐसे में क्या था कि पापा ने मुझे एक बार कहा कि अब ये तो ठीक नहीं हो रहा, तो इसका घाव जो है फिर लेफ्ट हैंड का जो हाथ नहीं काटा उसका घाव जो फिर ऊपर की ओर बढ़ता हुआ जा रहा था, तो ऐसे करके शोल्डर से काटने का फिर बाद में ऐसे नौबत पे आ सकते हैं।
जी।
तो ऐसे में पापा ने मुझे कहा कि काट दूँ, तो मैंने भी बोला काट दीजिए।
जी।
तो मेरा जो लेफ्ट हैंड है वो मेरे पापा ने काटा है। आज अगर मेरे फोटो में या आप वीडियो में मैं अक्सर फोटो डालता हूँ तो आप देखेंगे कि मेरा लेफ्ट हैंड और राइट हैंड में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि किसने कौन सा हाथ काटा है। तो मेरे पापा ने इतना एक्यूरेसी के साथ में इतना अच्छी तरह से काटा है। घर पे उस समय पे क्या था कि पहले हमारा घरों में छत जो जो रूफ है वो फट्टा का हुआ करता था, तो वो फट्टा का जो वो सड़ने के बाद उसमें इसके बाद जो छत का जो टीन हम लगाते थे, तो घरों में नया नया घर में नया नया टीन शीट लगाया हुआ था।
जी।
तो उस समय पे टीन शीट काटने के लिए एक सीजर थे, तो वो सीजर से ही मेरा हाथ काटा है।
जी जी। ओके।
तो ऐसे करके फिर काफ़ी तकलीफ हुआ है सच कहूँ तो, क्योंकि बच्चा था मैं, समझ नहीं थे। गांव के जो मेरे दोस्त पे पहले एक्सीडेंट से पहले जो मेरे साथ मेरे दोस्त लोग जो भाग दौड़ करते थे, मेरे साथ में खेलते थे, वो लोग मेरे साथ मेरे पास आना बंद कर दिया। जब आता भी था तो मेरे हाथों को देखने के लिए ही, मुझे चिढ़ाने के लिए ही ऐसे करके लोग आते थे। तो मैं एक बहुत ही एक जंगली सा, एक वाइल्ड सा हो गया, क्योंकि माइंड बहुत डिस्टर्ब हो गया था कि अब लोग मुझे मेरे पास आ रहे लेकिन मुझे देखने नहीं, मेरा हाथ कैसे काटा है, कैसा लगता होगा, खाना कैसे खाते होंगे, ये आप कैसे चलता होगा, कपड़ा कैसे पहनते होंगे, ये सब के सोच में वो लोग मेरे पास आते थे। तो काफ़ी दुख लगता था।
जी।
तो ये बात है। उसके बाद फिर कई साल हो गया घर पे मैं पड़ा रहा, मैं कुछ भी नहीं करता था।
जी।
घर में बैठे बैठे मेरा उम्र ऊपर निकलते जा रहा था। इसके बाद में घर में जो खाना भी खाते थे तो माँ कभी माँ खिलाती थी, जब माँ ना हो तो फिर उस समय पे मेरा मैं जो खाना खाता था वो चम्मच पकड़ के नहीं खाते थे, मैं जो जानवर जो खाते हैं जो इस तरह से चाटते हुए प्लेट को इस तरह मैं खाया करता था।
जी जी।
इसके बाद फिर 2000 में, तब तक तो मैं थोड़ा बड़ा भी हो गया था, तो 2000 में जब आ, हमारा मंजूश्री एक स्कूल है हमारा तवांग में, एक एक अनाथ आश्रम है और एक डिसेबल स्कूल है मंजूश्री, जो कि अभी तवांग में काफ़ी, सिर्फ तवांग में नहीं पूरा अरुणाचल में फेमस है। वो एक ऑर्फन बच्चा को और जो डिसेबल बच्चा है उनको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे पढ़ाई कराते हैं वहाँ पे। तो वहाँ का जो प्रिंसिपल सर है, एक गुरुजी है, एक लामा है, मोंक है, तो वो अपना तवांग का ही है। तो वो मंजूश्री स्कूल को चला के दो साल हो चुका था, यानी 1998 को मंजूश्री इस्टेब्लिश किया था स्कूल है। तो वो गुरुजी, मैं जब किसी सड़क से जा रहे थे तो उस समय गुरुजी ने मुझे देखा है, तो उन्होंने देखते हुए मेरे घर पे आया। घर में आने के बाद मेरे मम्मी पापा को बोला कि मैं थुप्तन को अपना स्कूल में अपने शरण में लेना चाहता हूँ, मैं उनको पढ़ाई लिखाई करूँगा। तो सबसे पहले मेरा पापा और मम्मी एकदम दंग रह गया था, एक हैरान हो गया था कि अब इसका क्या काम, इनका तो दोनों हाथ नहीं है, अब ये पढ़ तो नहीं पाएगा, लिख तो नहीं पाएगा।
जी।
फिर जो मेरा मम्मी पापा है वो जैसे तैसे मान गया।
जी।
पहले तो मम्मी का हमेशा से यही सोच में थी कि अभी जब तक मम्मी मम्मी पापा ज़िंदा है थुप्तन का तो देखभाल कर लेंगे, लेकिन उनके जाने के बाद थुप्तन का क्या होगा, उनको कौन देखभाल करेगा। लेकिन जो हमारा गुरुजी है उन्होंने मुझे स्कूल में लेके गया। तो जब स्कूल में लेके गया तो स्कूल का मैं जर्नी अब मैं थोड़ा आपको सुनाना चाहूँगा।
जी।
तो स्कूल में हमारा प्रिंसिपल सर ने मुझे खुद एक हिम्मत दिया। जब मैं मंजूश्री स्कूल में गया तो वहाँ पे ऑलरेडी मेरा सेम दोनों हाथ नहीं है वाला एक भैया वहाँ पे थे, तो उनको देख के मुझे और भी हिम्मत आया कि वाह, यहाँ पे मंजूश्री स्कूल में सिर्फ मैं ही नहीं और एक भैया भी है जिनका दोनों हाथ नहीं है। तो हमारा जो गुरुजी है, गुरुजी ने मुझे कहा कि थुप्तन देखो, इनका भी दोनों हाथ नहीं है, लेकिन ये आज पढ़ाई कर रहे हैं, लिखते हैं, रीडिंग कर रहे हैं, खेल कूद कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, आप भी ऐसे कर सकता है। तो गुरुजी ने अपना बंद मुट्ठी, हाथ दोनों पंजे को बंद करते हुए चम्मच इस तरह से पकड़ना मुझे सिखाया कि देखो इस तरह से चम्मच को पकड़ा जाता और इस तरह से खाना खाया जाता है।
जी जी जी।
कलम को पकड़ना सिखाया बंद मुट्ठी से, इस तरह से करके आप सीख सकते हैं, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। तो हमारा जो गुरुजी है उन्होंने मेरा जो लाइफ का जो टर्निंग पॉइंट है वो मेरा मंजूश्री स्कूल से हुआ है।
तो अब याद करते तो उनको क्या कहना चाहेंगे?
मैं यही कहना चाहूँगा कि देखिए, अक्सर हमारा जितना भी जो बड़ा बड़ा गुरुजी है सब लोग कहते हैं कि भगवान होते हैं, पर किसी ने देखा नहीं। लेकिन आज मैं भगवान को देखता हूँ तो मैं अपना जो गुरुजी है उनको मैं एक भगवान के तौर पे देखता हूँ, क्योंकि वो एक ऐसा इंसान है कि उन्होंने सिर्फ मुझे ही नहीं, हमारा यहाँ अभी भी मोर देन 300 बच्चे लोग हैं, 300 बच्चे लोग अभी भी है जिनका माँ बाप नहीं है, कोई मेंटली डिस्टर्ब है तो कोई आंख से कोई अंधा है, तो कोई कोई बोल नहीं पाते हैं, तो कोई वहाँ पे मेंटली जो डिसेबल है और फिजिकली डिसेबल वाला भी बहुत सारे लोग हैं। सबको वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट कॉलेज तक पूरा आपका वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाते हैं।
जी।
तो मैं अपना गुरु जी को बहुत बहुत मैं एक शुक्रगुजार हूँ। जितना भी मैं आपको thank you कहूँ लेकिन उतना वो शब्द उतना ही कम पड़ जाएगा, क्योंकि जिस तरह से आपने मुझे जो ज़िंदगी दिया है वो एक कोई और जो एक इरेसिबल जो बोलता है वो एक रिप्लेस नहीं कर सकता।
जी।
एक ऐसा है।
तो थुप्तेन जी जैसे अभी आपने कहा कि किस तरह आपके बचपन गुजरा किस तरह से तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा लेकिन आपने हार नहीं मानी। तो इनिशियल स्कूलिंग की तो बात हो गई आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन?
क्लास बारहवीं तक मैंने अपना हाई स्कूल तक तवांग हमारा जो उस समय पे मंजूश्री क्लास फाइव तक थे। फिर उसके बाद क्लास फाइव के बाद हमें गवर्नमेंट स्कूल में भेजा करता था तो उस समय पे फिर शाम को हमें वही लौट के आना है।
जी।
हमारा जितना भी जो स्कूल का यूनिफॉर्म हो, किताबें हो, जितना भी सब कुछ ट्रैवलिंग हो, सब कुछ खर्चा हमारा स्कूल मंजूश्री से करते थे। इसके बाद मैं क्लास ट्वेल्व तक वहाँ पे तवांग हाई सेकेंडरी स्कूल से मैंने पढ़ाई की। उसके बाद मैंने सर से कहा कि सर, मार्क्स थोड़ा कम आया था, <laughs> मार्क्स थोड़ा कम आया था तो फिर भी मैंने सर से कहा कि सर मुझे दिल्ली जाना है, मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करना है।
जी जी।
तो सर ने एक पल भी कुछ नहीं सोचा और मुझे सर ने सीधा कहा कि ठीक है तुम जा पढ़ो, पढ़ाई के लिए मैं तुम्हें कभी रोक टोक नहीं करूँगा, जाओ। फिर मैं दिल्ली चला गया और दिल्ली में मैंने अपना वहाँ एक कॉलेज है ज़कीर हुसैन दिल्ली कॉलेज, तो वहाँ पे मैंने अपना ग्रेजुएशन की।
जी। जी तो ये तो हुई आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात।
जी।
अब बात करते हैं आपके सिंगिंग करियर की।
जी।
आपको कुछ याद है कि सबसे पहले आपने कब परफॉर्म किया था पब्लिक के आगे?
जी वो रात तो मैं कैसे भूल सकता हूँ। वैसे तो बचपन से गाना गाने का शौक़ था। स्कूलों में जब भी संगीत का जो कंपटीशन होते थे तो टीचर लोग मुझे अक्सर चुना करते थे कि थुप्तेन ऐसे सिंगल सोलो सॉन्ग है, आपको कंपटीशन करना है। तो मैं अक्सर ये सब में कई बार फर्स्ट पोजीशन भी आया है, कभी सेकंड में, कभी किसी रैंकिंग में भी नहीं आया, ऐसा भी हुआ है। लेकिन 2008 उस समय पे हमारा तवांग फेस्टिवल का जगह में वहाँ पे बुद्ध महोत्सव हुआ करता था, बुद्ध महोत्सव।
जी।
तो उस समय पे मैं क्लास सेवन में थे, तो हमारे प्रिंसिपल सर और या वहाँ पे जो हेड मिस्टर थे, तो वहाँ पे <clears throat> सर लोग से मैंने रिक्वेस्ट किया कि सर बुद्ध महोत्सव में मुझे गाना गाना है। तो उस समय पे सर ने मुझे परमिशन दे दिया। तो मुझे आज भी याद है वो वो घड़ी रात के थे, तो उस समय पे मेरा नाम पब्लिकली अनाउंस किया गया वहाँ पे बुद्ध महोत्सव। इतना हज़ारों लोग तो वहाँ पे थे, सब लोग वहाँ पे दूसरा प्रोग्राम सुनने के लिए या देखने के लिए वहाँ पे रेडी थे। उस बीच मैं भी वहाँ पे चला गया और जब मैंने पहली बार वहाँ पे गाना गाया था, एक हिंदी गाना पहली बार जब ये गाना मैंने गाया तो लोगों को इतना पसंद आया। क्योंकि मैं ऐसा हूँ कि मैं कभी सीखा नहीं संगीत, मैंने कभी सीखा नहीं। जो कुछ मैंने गाया है, मैं जो टेप रिकॉर्डर उस समय पे तो वॉकमैन वॉकमैन काफ़ी फेमस थे, तो वॉकमैन में हम गाना सुना करते थे, तो उसमें से एक गाना मैंने चुना, इसके बाद वहाँ पे गाना गाया।
जी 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 जी।
तो जब मैंने ये गाना गाया तो इतना लोगों में इतना चर्चा हुई है कि मैं मैं कह नहीं सकता कि मैं उस समय पे जैसे वो गाना ख़त्म हो के मैं जब स्टेज का पीछे जब उतर रहे थे तो इतना सारे लोग मुझे वहाँ पे मिलने आए थे। वहाँ पे वहाँ पे दूर दराज के जो स्कूल के बच्चे लोग हैं, हमारा तवांग, मैं तो तवांग डिस्ट्रिक्ट जो अपना हेडक्वार्टर में हूँ, तो जो जंग सर्कल हुआ है, आपका लुमला सर्कल हुआ है, तो वहाँ तरफ के जो स्कूल के बच्चे लोग थे, जो दोस्त लोग थे, वो लोग भी मेरे पास आए हैं और हम लोग बहुत ही अच्छा एक दोस्त बने हैं ऐसे करके। और बहुत लोग मुझे तब उस समय पे मुझे एक लोगों ने वहाँ पे एक संगीतकार के तौर पे मुझे देखा गया है।
जी।
न तो उससे पहले क्या था कि ओ उधर के स्कूल का एक तो लड़का है ना जिनका दोनों हाथ नहीं है, तो दोनों हाथ नहीं है उस नाम से मुझे जाना जाता था।
जी।
लेकिन जब मैंने बुद्ध महोत्सव में 2008 में जब पहली बार गाना गाया तो इससे मेरा जो एक सिंगर के तौर पे मुझे लोग पहचाना गया है। तो मैं वो शाम और उसके बाद का जो पल है मैं कभी नहीं भूल पाता।
जी। जी, जैसे अभी आपने कहा कि उस गाने ने आपकी ज़िंदगी को बदल दिया, तो अ, कुछ याद है उस गाने के बोल? तो हम चाहेंगे कि हमारे ऑडियंस को कुछ गा कर सुना दें।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स जी जी जी। एक मूवी है कोई अफसाना नाम का, ये आफ्ताब का, जो आफ्ताब सर हैं तो उनके मूवी है, तो एक उसमें एक गाना है तेरे दिल का मेरे दिल से रिश्ता पुराना है। तो अभी बातें करते करते गला काफ़ी सूख गया है, फिर भी मैं आप, आपके समक्ष में और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो लोग भी सुन रहे हैं तो लोग पसंद कर रहे हैं, तो मैं फिर भी गुनगुना दूंगा।
जी, जी। पानी ले लीजिए।
नहीं नहीं ठीक है, तो ऐसा है। हम्म, तेरे दिल का मेरे दिल से रिश्ता पुराना है, इन आँखों से हर आंसू मुझको चुराना है। तो इस तरह का ये गाना है।
जी।
तो ये मैंने पहली बार स्टेज के ऊपर मैंने इतना बड़ा मंच में गाया और पहली बार मैंने म्यूज़िक के साथ में गाया, यानी बैकग्राउंड ट्रैक के साथ में।
जी।
उससे पहले जब भी गाना गाते थे तो हम ऐसे ही गाते थे स्टेज के ऊपर बिना माइक का, या कभी माइक हो तो बिना, बिना म्यूज़िक का ऐसे गाते थे। तो मैंने इस गाने को पहली बार म्यूज़िक के साथ में गाया। जो म्यूज़िक के साथ में जो गाया तो जिस तरह से फील जा रहे थे इतना अच्छा लग रहा था। तो यही है।
तो सच कहूँ तो मुझे भी थोड़ी सी गूज़बम्प हो रही थी। थुप्तेन जी, उसके बाद जब आप एज ए सिंगर के तौर पे जब पहचान गए, लेकिन डिसाइड कब किया कि आपको अब सिंगिंग को करियर के तौर पे लेना है?
जी, ऐसा है कि जब स्कूल में थे तो जब से मैंने ये गाना जब स्टेज में पहली बार गाया, उसके बाद काफ़ी लोग मुझे तारीफ़ करने लगे, लोग मुझे एनकरेज किया है। और जो मेरा गुरुजी है और हमारा जो स्कूल में जितना भी जो टीचर्स लोग थे, सर लोग थे, मैडम लोग थे, सबने मुझे अक्सर कहते थे कि आप गाना में ट्राई कीजिए, संगीत में ट्राई कीजिए। और मुझे गाने का शौक़ तो था ही पहले से। तो उस समय पे क्या था कि आ, हमारा स्कूल में ना तो फ़ोन अलाउड थे, ना तो वॉकमैन अलाउड थे। उस समय पे तो गाना, नया गाना सीखना भी बहुत ही मुश्किल होता था। तो ऐसे करके फिर हमारा जो प्रिंसिपल सर है, मैंने उनसे परमिशन लिया कि सर आ, मुझे सिंगिंग करियर आगे लेके जाना है, तो मैं गाना वाना सुनने के लिए मुझे एक वॉकमैन का अलाउड कीजिए। तो हमारा गुरुजी ने, हमारा हॉस्टल इतना स्ट्रिक्ट है, फिर भी हमारा जो गुरुजी है उन्होंने मुझे परमिशन दिया है कि ठीक है गाना सीखो पर पढ़ाई भी साथ में।
जी।
तो ऐसे करके जितना भी जो मेरा क्रेडिट है मैं अपना प्रिंसिपल सर को देना चाहूँगा, वाकई में देना चाहूँगा।
जी, जी।
ऐसा नहीं कि मैं आ, उनका नाम ऐसे ही ले रहा हूँ, नहीं, सच में उन्होंने मुझे एक ज़िंदगी दिया है तो मैं उसको लेना नाम लेना बनता है, है कि नहीं?
जी।
तो ऐसे करके तो फिर फिर ऐसे करते करते मैं संगीत को साथ में लेते चला और कॉलेज में आया मैं। तो कॉलेज में आने के बाद में फिर से मुझे वहाँ पे कॉलेज में भी मैंने जो अपना फ्रेशर्स मीट होता है तो फ्रेशर्स मीट में जो पहली बार खास करके देखिए ना, हम तवांग से है, हम अरुणाचल से है और पहली बार एक अरुणाचल का लड़का जब दिल्ली जैसे इतना बड़ा शहर में जब अपना कॉलेज में गाना गाएँगे और ख़ास करके जो हमारा लुक्स है और लुक्स को लेते हुए वो लोग कभी सोचेगा भी नहीं कि ये हिंदी गाना भी गा सकता है। तो मैंने वहाँ पे फिर गाना गाया, पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा।
जी।
तो ऐसे में लोग इतना हैरान हो गया कि वहाँ का जो अपना मेरा कॉलेज का जो प्रिंसिपल है वो भी एकदम से खड़ा हो गया और मेरे लिए एक राउंड ऑफ अप्लॉज बोलता है अपना, और स्टैंडिंग ओवेशन मुझे दिया है।
जी, जी।
स्टैंडिंग ओवेशन के साथ में सब लोग खड़ा हो गया है। कॉलेज में सिर्फ प्रिंसिपल ही नहीं, जितना भी जो ऑडियंस है पूरा खड़ा होकर मेरे मेरे लिए तालियां बजाए। तो एक वो फील एक मेरे लिए एक एक अनफॉरगेटेबल है।
जी।
जी।
तो उसके बाद नेशनल मीडिया की बात करते तो नेशनल सिंगिंग रियलिटी शोज़ में भी आपका जाना हुआ।
जी।
उनमें से एक बात करें तो इंडियन आइडल सीज़न नाइन में आप गए थे।
नहीं जी।
वहाँ आपका जो ऑडिशन देखकर सारे हिंदुस्तान के लोग बहुत आपकी तारीफ़ करने लगे थे।
जी जी।
तो एकदम ब्रीफ में जानना चाहेंगे कि ये किस्सा किस तरह से हुआ?
जी। ये मुझे आज भी याद है 2016 की बात है। 2016 का अक्टूबर या अक्टूबर की बात है। अक्टूबर में वहाँ पे दिल्ली में एक ऑडिशन का मैं कहीं पे एक एडवर्टाइजमेंट देखा था। तो जब मैंने गया, मैं जब मैं गया वहाँ पे एक स्कूल में हो रहे थे, एक प्राइवेट स्कूल में संडे का दिन में था, तो वहाँ पे ऑडिशन हो रहे थे। तो जब मैं ऑडिशन में गया तो मुझे लगा नहीं कि इतना सारे लोग होंगे वहाँ पे। मैं शाम के सात आठ बजे गया, रात के आठ सात आठ बजे वहाँ पे मैं लाइन पे खड़ा होने गया है। तो जब मैंने वहाँ पे देखा तो बाप रे बाप, मुझसे पहले इतना सारा लोग वहाँ पे लाइन पे है सिर्फ ऑडिशन देने के लिए। तो ऐसा था, रात भर मैं वहाँ पे लाइन पे खड़ा रहा ऑडिशन के लिए, इंडियन आइडल का ऑडिशन के लिए। तो वहाँ पे रात भर खड़ा होने के बाद वहाँ पे सुबह हो गया। सुबह आठ बजे से रजिस्ट्रेशन शुरू होगा बोला, पर हुआ नहीं। दिन का बारह बजे के बाद ही रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ है। तो वहाँ पे जब ऑडिशन दिया है तो सबसे पहले क्या होता है कि हम दस लोगों को एक साथ लेके जाते हैं क्लासरूम में, और सबसे पहले वहाँ पे जजिंग जो होता है वो जो मेन जज लोग होते हैं जो टीवी में दिखते हैं उन लोगों के साथ नहीं होता है। वहाँ के जो संग, जो सिंगिंग इंस्टीट्यूट है, जो वहाँ पे आर्ट एंड कल्चर के जो इंस्टीट्यूट के जो टीचर लोग हैं, तो उनके साथ में रूबरू कराते हैं, वो लोग ही हमारा ऑडिशन लेते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट राउंड में मुझे चार गाना गवाया, चार गाना गवाया, वो भी सब कंटेस्टेंट को दस दस ग्रुप में है तो सभी को एक एक करके गा, गाने देते हैं।
जी।
तो मुझसे चार गाना गवाया। फिर उसके बाद मैं बाहर गया, बाहर जाने के बाद फिर रिजल्ट वेट करना पड़ा। तो रिजल्ट वेट करने के बाद फिर वहाँ सेलेक्ट हो गया। फिर सेकंड राउंड में भी चार गाना गवाया। फिर थर्ड राउंड हुआ, थर्ड राउंड में भी चार गाना गवाया। तब तक सुबह का पाँच बज चुका था। फिर आप सोच के देखिए कि कल रात का आठ बजे से हम लाइन पे खड़ा है बिना खाए पिए, एकदम से लाइन में है। यदि आप वो लाइन से हट भी जाता है तो फिर बाकी लोग आपका जगह कब्जा कर लेंगे। इसके बाद में फिर आपको दोबारा से पीछे लाइन करना पड़ेगा। फिर वहाँ पे क्या था कि अपना शॉल लेके गया, शॉल में नीचे में उसको बिछाते हुए रात पर वहीं पे सोया, इस तरह से करके फिर लाइन पे खड़ा रहा, ऐसे करके।
तो जब first second third round clear हो जाने के बाद फिर दो दिन के बाद में वहाँ पे मेन जज लोग आते हैं। मेन जज के साथ में फिर वहाँ पे मेरा ऑडिशन हुआ। तो ऑडिशन जब हुआ तो पहली बार पहली बार मैंने सोनू निगम जी, अनु मलिक सर और अपना फराह खान मैडम, उस समय पे वो लोग जज थे। तो उनको पहली बार मैंने अपनी आँखों से इतना करीब से देखा है।
जी।
आप सोच के देखिए, जिनको हम अक्सर टीवियों में या टेप में या उस समय पे संगीत में हम सुना करते हैं, जिसको हम इतना मिलने के इच्छुक होते हैं और उनके सामने मुझे गाना गाने का मौका मिला है। और मैं एक ऐसा बंदा था कि मैं कभी सीखा ही नहीं। हिंदी भाषा हमारा अपना मातृभाषा तो नहीं है। तो बचपन से हम जब तवांग में रहते थे तो अपना जो लोकल भाषा में ही बात करते थे। और वहाँ पे more than ten thousand participants contestant सिर्फ दिल्ली से, उन लोग के साथ में मुझे कम्पीट करना था। इस तरह से करते हुए फिर मैं आगे की ओर गया और मेरा आवाज़ लोगों को पसंद भी आया। जो अपना तीन जजेस वहाँ पे बैठे थे तो उनको मेरा आवाज़ पसंद भी आया और जो मेरा कहानी है वो कहानी पसंद आया और उनको ऐसा लगा कि मुझे आगे की ओर ले जाना एक बनता है।
जी। जी।
तो फिर मुझे वहाँ पे आगे ले गया। तो इसके बाद मैं इतना नहीं सोचा था। ऑडिशन ख़त्म होके, मुंबई राउंड ख़त्म होके मैं वापस आ गया था गांव, अपने गांव आ गया था। तब तक टेलीकास्ट नहीं हुआ था। फिर मैं गांव छुट्टी करके फिर मैं दिल्ली चला गया। तो जब टीवी में दिसंबर को दिसंबर को टीवी में पहली बार टेलीकास्ट हुआ तो मेरा इतना वायरल हो गया, मेरा वीडियो हुआ, मेरा गाना, मेरा ऑडिशन का, मेरा कहानी सब इतना वायरल हो गया कि वहाँ पे मतलब एक जो मैं दिल्ली में जिस कॉलोनी में रहते थे सब लोग मेरे पास आ रहे थे, बोल रहे थे कि देखो भाई आपका पूरा टीवी में आ रहा है, आपका न्यूज़पेपर में आ रहा है, इस तरह करके। तो मैं कुछ समय के लिए ब्लैंक सा हो गया था कि मैं क्या करूं।
जी।
अब इतना अचानक से आप सोच के देखिए, मैं दिल्ली में भी रहता था तो जो अपना कॉलोनी है उससे बाहर निकलता ही नहीं था। अब जब वहाँ से निकलने लगा तो बाप रे बाप।
ये AKASHVANI ITANAGAR का अरुण एफएम 103.1 मेगाहर्ट्ज है। अभी आप सुन रहे थे वीकली इंफोटेनिंग कार्यक्रम आज के मेहमान, और आज की कड़ी में आप सुन रहे थे Singer Thupten Tsering से ली गई INTERVIEW EPISODDE-1। Thupten Tsering से बातों का सिलसिला जारी रहेगा हमारे अगले एपिसोड में, अगले हफ्ते इसी दिन ठीक नौ बजकर पैंतीस मिनट पर कार्यक्रम आज के मेहमान के तहत। तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।